हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मेरा नाम है हिमांशु और मैं स्वागत करता हूँ आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं RAJ COMICS में THRILL HORROR SUSPENSE series की कॉमिक MAUTUDA, जो कि रक्त पिपासु का अगला भाग है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पिछले अंक रक्त पिपासु में आपने पढ़ा, चौकड़ी देवी के मंदिर के लिए शुरू हुई सालाना यात्रा, लेकिन इस बार जंगल से गुजर रही इस यात्रा पर मंडरा रहा है रहस्यमयी रक्त पिपासु का खतरा। यात्रा में शामिल दो लोग हो गए हैं गायब। मिस्ट्री बस्टर टीम के पाँच जाबाज सदस्य कर रहे हैं उनकी तलाश। क्या ये दो लोग मिलेंगे या अभी गायब होंगे कुछ और भी? ये ये रुद्राक्ष की माला उसी की है, उनके साथ कोई अनहोनी हुई है। ये कड़ा उसी का है, वो किसी मौतड़ा निशान का जिक्र कर रहे थे। इस बात को अभी अपने तक ही सीमित रखना होगा, अन्यथा यात्रियों में डर फैल जाएगा। डर तो अब फैलना ही था, क्योंकि मौत का निशान था मौतड़ा। लखन के गाल पर भी चील ने एक ऐसा ही निशान लगाया था और उसके बाद वो भी रहस्यमय ढंग से गायब हो गया था। वो भूत चील थी, शायद हो, क्योंकि यहाँ मुझे लगातार आत्माओं का आभास हो रहा है। क्या आत्माएँ किसी को इस प्रकार से गायब कर सकती हैं? क्रांति, तुम आत्मा एक्सपर्ट हो, प्लेन चिट पर आत्माओं का आह्वान करती हो, तुम बताओ क्या ऐसा संभव है? आत्मा क्या है? यदि आप खिड़की दरवाजों पर लगे कीले शीशों में, काले शीशों में अपना अक्स देखेंगे तो वहां जैसी अपनी इमेज आपको दिखेगी, वही वास्तव में आत्मा का रूप है। तो ऐसी आत्मा किसी को गायब नहीं कर सकती। क्रांति की बात की मैं पुष्टि करता हूँ, क्योंकि मैंने स्प्लिट फोटोग्राफी का प्रयोग करके जब अमेरिकी राष्ट्रपति लिंकन के भूत का फोटो खींचा था तो वो बिल्कुल क्रांति के अनुभव का हूबहू रूप था। मैं साबित करके रहूंगा कि यात्रा पर शैतान आत्माओं का साया मंडरा रहा है और ये काम उन्हीं का है। ये क्या कर रहे हो? आत्माओं को पकड़ने के लिए जाल बिछा रहा हूँ। अरे नहीं, अभी ऐसा मत करो, अगली यात्रा पड़ाव पर कर लेना, ऐसी कोशिश, अन्यथा यात्रा आगे निकल जाएगी। ठीक है, लेकिन मैं साबित कर दूंगा कि आत्माएं किसी को भी गायब कर सकती हैं। आत्माएं किसी को गायब कर सकती हैं या नहीं ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन पोनी तुमने मुझे जरूर इस दुनिया से गायब कर दिया है। क्या मतलब? पोनी, जब मैं पैदा हुआ था तो मेरा ऊपर का होठ बीच से गायब था और मेरे दांत विभत्स रूप से होठ के कटे हुए हिस्से से दिखाई पड़ते थे। ऑपरेशन के बाद भी मेरे होठ पूरी तरह से ठीक नहीं हो पाया, जिसकी वजह से मेरा चेहरा माना कि खूबसूरत नहीं दिखता, लेकिन यदि तुम मन की सुंदरता को मानती हो तो उसे तुम कभी भी परख सकती हो, उसमें मैं खरा उतरूंगा। देखो जैकब, हम एक टीम वर्क पर हैं, बस इससे ज्यादा मेरा तुमसे, मेरा तुम में कोई इंटरेस्ट नहीं है। बुफ।
तू मेरे दिल का हाल जानकर गुस्से में है और घुंघरू के गुस्से का जवाब तू उसे गुर्रा कर दे रहा है। पर गुर्रा मत, दिल के मामले में ज़बरदस्ती नहीं चलती। जंगल में भी ज़बरदस्ती नहीं चलती। फेंको जाल, फेंको। पाँच फंस गए। चौकड़ी देवी को चढ़ाने के लिए भे, भेंट मिल गई। खबरदार! मैंने आगाह किया था जंगल में शिकार करना मना है। छोड़ो इन निरी प्राणियों को। लेकिन ये खरगो खरगोश संरक्षित प्राणियों में नहीं आते। इनका शिकार अवैध नहीं है। जंगल में तुम एक मक्खी भी नहीं मार सकते। खरगोश छोड़ने पड़े। यात्रा कैंप में वापस जाओ। उफ, जाते जाते खरगोशों ने पंजे मारकर घायल कर दिया। उसी रात कैंप में शोर मचा। हमारी भेंटें चोरी हो गई। भेंटों की चोरी कौन कर सकता है? जानवरों की चोरी? किसने जानवर चोरी? कितने जानवर चोरी हुए हैं? हम पाँचों की भेंटें गायब हैं। मैं समझ गया चोर कौन है। क्या इतने लोगों की भीड़ में आप उसे ढूंढ सकते हैं? वो एक नहीं, पाँच हैं। मुझे मालूम है किस किस कैंप में, किसे किस कैंप में ठहराया गया फ़िलहाल सभी यात्री कैंप में हैं। उन्हें सुबह यात्रा शुरू होते ही पकड़ूँगा। फॉरेस्ट रेंजर ने उन पाँचों को चोरी के जानवरों के सहित पकड़ लिया। तो मैं शिकार के लिए मना किया तो चोरी कर डाली। चोरी की भेंट दोगे देवी को? हमें माफ़ कर दीजिए सर, गलती हो गई। भेड़ें वापस लौटानी होंगी। अरे, क्या हुआ? ये निशान कब लगे? कल रात खरगोशों ने पंजे मार दिए थे। कल रात? तुम लोग यहीं रुको, हम अभी लौटते हैं। जल्दी चलो। पर हुआ क्या? उन लोगों के पास पहुँचने दो जिनकी भेड़ें चोरी हुई हैं, फिर बताता हूँ। जल्दी ही। वो पाँचों इसी कैंप में थे। अब ये कैंप खाली है। वो पाँचों कहीं आसपास ही अपनी भेड़ों की तलाश कर रहे होंगे। आप भेड़ चोरों को निशान देखकर चौंके और भागे क्यों थे? वो निशान मौतड़ा के थे। जिसको भी वैसे निशान लगे वो रहस्यमय ढंग से गायब हो गया। मुझे शक था कि मौतड़ा उन्हीं लोगों को लग रहा है जिनके पास देवी को भेंट में देने के लिए पशु नहीं है। मैं ये देखने यहाँ आया था कि भेड़ चोरी होने के बाद इस कैंप के यात्रियों को भी मौतड़ा लगा है या नहीं। मुझे लगता है इस खाली कैंप के यात्रियों पर भी मौतड़ा लग चुका होगा, इसलिए ये पाँचों गायब हैं। उन्हें ढूंढना होगा। ये रिस्ट वॉच, ये पर्स, कहीं ये चीज़ें उन्हीं की तो नहीं? पर्स में उन्हीं में से एक का ड्राइविंग लाइसेंस है। इसका मतलब भेंटें चोरी होते ही उन्हें मौतड़ा लग गया होगा। यदि आपकी बात में दम है तो इसका मतलब हम सब भी खतरे में क्योंकि हमारे पास भी तो भेंट के जानवर नहीं है। यात्रा में भी कई मुसाफिरों के पास भेंटें नहीं है। साहब साहब, वो पाँचों भेड़ चोर रहस्यमय ढंग से गायब हो गए। क्या बकते हो? ऐसा तो होना ही था। कर्नल, तांत्रिक शमशान जन ढूंढे नहीं मिल रहा, ना अपने कैंप में और ना कैंप से बाहर कहीं पर। वो आत्माओं के चक्कर में होगा, पर कहाँ जा सकता है वो? जंगल में कहावत है कि जब किसी की मौत आती है तो वो अकेला निकलता है। मुझे आत्माओं का आभास हो रहा है। आत्माएँ कैंप के आसपास मंडराई थी। आत्माएँ भी अपनी गंध छोड़ती हैं। मैं उस गंध का पीछा कर पा रहा हूँ। ओम ह्रीम क्लीम फट। मैं आत्माओं को पकड़ूँगा, अपनी बात साबित करूँगा कि वो किसी को गायब कर सकती हैं।
ची ची, उफ, दुष्ट निशाचर। गाल पर जलन हो रही है। चमगादड़ ने पंजा मारा है। ओह, ये निशान, मौतड़ा का निशान। मगर मुझे क्यों लगा? ये निशान मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। ये आत्मा जड़े हैं। यदि मुझ पर किसी आत्मा ने हमला किया तो वो सीधे इस आत्मा जड़ में समा जाएगी। तांत्रिक शमशान चंद से अभी पाला नहीं पड़ा उसका। तेरा पाला भी हमसे इससे पहले कभी नहीं पड़ा। हमसे जिसका पाला पड़ता है दोबारा ज़िंदगी से उसका कभी पाला नहीं पड़ता। हमें आत्मा जड़ में कैद करने वाला हमें देखकर खुद जड़ हो गया। आ, हमें आत्मा जड़ में, हाँ, कर हमें आत्मा जड़ में कैद। <laughs> ओम ह्रीम क्लीम। ये देख, तेरे गाल पर मौतड़ा लगा है। इसका मतलब जानता है? मौत। जिसको लगता है ये मनुष्य निशान उसकी मौत। यदि तू देवी के लिए भेंट लाया होता तो बच जाता। <laughs> ओ ओम ओम ह्रीम फट स्वाहा। हम देते हैं मौत, हम ही हैं मौतड़े। स्क्रिंच, आ! नहीं! उफ, ये आत्मा शक्तिशाली है, शैतान है। घबराया तांत्रिक पलटा, मगर पीछे पलटती उसकी टांगें बुरी तरह से कांप गईं। चुप चुप। खून की एक बूंद भी ज़मीन पर गिरने ना पाया, न तो देवी की भेंट अयोग्य हो जाएगी। घबरा नहीं, तेरी खोपड़ी अभी टूटी नहीं है, कुछ क्षण ही और है तेरे पास। चल हमारे साथ। नहीं, आ, बचाओ। चले आओ, तुम भी पीछे चले आओ, तुम्हें भी मिलेगा देवी का प्रसाद। यात्रा तो चौकड़ी देवी के मंदिर में कई दिनों में पहुँचती थी, मगर मौतड़े आ पहुँचे। ये तुम्हें, ये तुम मुझे कहाँ ले आए हो? मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। देवी को तेरी भेंट दे दें, फिर जाने देंगे। काक, ओ! मगर तुझे नहीं, तेरी आत्मा को। <laughs> चौकड़ी देवी को मौतड़ों की भेंट स्वीकार हो। पुफ पुफ, लो चौकड़ी देवी का प्रसाद। चौकड़ी देवी को मौतड़ों की भेंट स्वीकार हो। पलक झपकते ही सभी खूंखार गिद्ध शमशान चंद के शरीर पर टूट पड़े थे। क्री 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 क्री, नहीं, आ! मिस्ट्री टीम को मिल गए थे तांत्रिक शमशान चंद के निशान। ये रत्न जड़ित अंगूठी शमशान चंद की अंगुली अंगुली में थी। क्या उसे भी लगा हो, होगा मौतड़ा? आखिर क्या रहस्य है मौतड़ा का? किसे किन परिस्थितियों में लगता है मौतड़ा? और आखिर मौतड़ा का शिकार कहाँ गायब हो जाता है? बचो, वो हाथी का बच्चा इसी ओर आ रहा है। उसके रास्ते से हट जाओ। क्रांति तो उसके रास्ते में ही थी। घबराओ नहीं, मैं इसे पकड़ सकता हूँ।
गजी उसे ना पकड़ता तो ये तो मैं तेज टक्कर मारकर निकल जाता। हाँ उस हाथी के बच्चे को सिर्फ़ वही रोक सकता था। उफ! हथनी अपने बच्चे के कारण क्रोधित होकर आक्रमण कर रही है। उफ! घबराओ नहीं, इसका बाप भी आ जाए तो अभी चिंता नहीं। शायद मेरे लिए ये पल कोई रिकॉर्ड बनाने में मेरी मदद करे। अभी तक हाथी को सूंड से पकड़कर बिठाने का ही रिकॉर्ड मेरे नाम है। यहाँ जान पर बनी है और इसे रिकॉर्ड बनाने की सूझ रही है। हथनी और उसका बच्चा लौट गए। आज तुम्हारे कारण संकट टल गया, अन्यथा हथनी हम पर आक्रमण करती और किसी न किसी को ज़रूर मार डालती। अब हमें आगे क्या करना चाहिए? क्योंकि नरभक्षी तेंदु की मौत के बाद भी लोग गायब हो रहे हैं। मेरे विचार में यहाँ क्रांति कुछ कर सकती है। मैं क्या कर सकती हूँ? कर्नल ने उसे बताया। क्रांति ने अपना काम शुरू किया। मैं प्लेन चिट पर आत्मा को बुलाने का प्रयास करती हूँ, लेकिन अभी तक गायब हुए व्यक्तियों में से किसी की आत्मा तभी आएगी जब वो जीवित नहीं होगा। प्रकट हो प्रकट हो। यात्रा में गायब हुए व्यक्ति की आत्मा प्रकट हो। ओ, ये क्या? शमशान चंद की आत्मा प्लेन चिट पर आ गई है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं MAUTUDA के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।